या जिसका मेरे पास है ने इस्टेंड नौहे हो फूरी तरह कॉराब हो चुका या यह तो दोश्तों आज की इस वीडियो में हम जानेंगे cómo इसे बदलते ही उस्य得 चैलिए दोश्तों वीड़ियो सुरू करते हैं तो दोस्तों आप देख सकते हैं इस्टेंड जयो पूरी तरह खतम हो चुका है पूरी तरह टूट चुका है और दोस्तों आप देख सकते हैं मैंने इसे रसी से बांध रखा है तो दोस्तों सबसे पहले खोलेंगे इसके साइलेंसर को तो दोस्तो आप देख सकते हैं silencer जो है वो खुल चुका है अब हम इसका petrol बंद करेंगे क्योंकि हम इसमें गरेंडर से काम करने वाले हैं तो दोस्तो ये जो point है इसे हमें गरेंडर से काटना है जार दोस्तो ये जो काम करेंगे काम करेंगे को बंद करेंगे करेंगे के देख सकते हैं कर दो कर दो कर दो कर दो तो दोस्तों यहां पर एक पीन होती है जिसको हमें निकालना होता है तो दोस्तों यह है वो पीन जिस पर पूरा इस्टेंटी का हुआ होता है तो दोस्तों यह है नया इस्टेंट जो मैंने मार्केट से लगबग 300 रुपे में खरीदा है तो दोस्तों यह है वो पीन जिस पर पूरा इस्टेंटी का हुआ होता है इस नई पिन को इसमें लगा कर हम इसे लोग करेंगे अब हम इसमें स्प्रिंग लगाएंगे जो सबसे में काम करती है इस्टेंट को जह है उपर उठाये रखती है तो दोस्तों आप देख सकते हैं कि इस्टेंट का पूरा कम्प्लीट काम हो चुका है तो दोस्तों अब जो हमने साइलेंसर खोला था हम उसे वापिस से फिट करेंगे तो दोस्तों इस्टेंट मैंने बार लोकल मार्केट से लिया था जो कि मुझे पढ़ा था 300 रूपे में और इस्टेंट लगाने के लिए मिस्त्री ने मेरे से 100 रूपे लिये थे तो दोस्तों खर्चा इसमें आया है लगबग 400 रूपे का तो दोस्तों आप देख सकते हैं बाइक के में इस्टेंट का कम्प्लीट काम हो चुका है और एसे और इंट्रेस्टिंग वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके हमारे काम को सपोर्ट कर सकते हैं धन्यवाद कर दो दोस्तों